Hello bakers, Punam's cooking and baking में आप सबका स्वागत है। तो यहाँ पे ना मैंने इलायची पाउडर डाल के शुगर सिरप रेडी कर लिया। हाँ, थोड़ी चीनी भी ऐड की है। और आज है जन्माष्टमी, तो कान्हा जी के लिए केक मैं रेडी कर रही हूँ। ये ऑर्डर का केक है, तो इसके लिए ना मैंने मावा फ्लेवर में स्पॉन्ज रेडी कर लिया था। प्रीमिक्स में ही मैंने थोड़ा सा दूध पाउडर और इलायची पाउडर ना डाल के अच्छे से मिक्स किया था, ताकि ना इस केक का फ्लेवर थोड़ा रिच हो जाए। और इसे अच्छे से अब मैं सोकिंग कर रही हूँ। पिछले साल भी इन्होंने मुझसे ही केक बनवाया था, तो पिछले साल ना मैंने मटका केक बनाया था, तो इस बार मैं सिंपल वाला ही केक का डिज़ाइन रख रही हूँ। तो इसमें मैंने क्रीम भी स्प्रेड कर लिया है। और देखिए, कई बार ना कस्टमर की डिमांड होती है, जैसे अभी ना दो से तीन बार मेरे लगातार ऑर्डर आ रहे हैं कि ना कस्टमर फ्रूट, चॉकलेट इन सबसे ना थोड़ा अलग टेस्ट ट्राई करना चाहता है। मतलब एक तो मेरे पास आया था गुलाब जामुन केक का, है ना, तो मैंने उनसे बोला था कि ना गुलाब जामुन तो नहीं हो पाएगा, अगर आप चाहे तो इलायची फ्लेवर या मिठाई फ्लेवर ट्राई कर सकते हो। तो उन्होंने ट्राई किया और उन्हें बहुत पसंद आया। तो इस प्रकार से ना जब कस्टमर डिमांड करते हैं तो आप बिल्कुल उनको सजेस्ट कर सकते हो, क्योंकि ये वाला भी बहुत अच्छा लगता है। और काफ़ी सारे लोगों को ना मेरे ख्याल से तो स्ट्रॉबेरी चॉकलेट से अला, अलावा ना जो हमारी इंडियन मिठाइयाँ होती, इलायची इलायची का फ्लेवर सबसे ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि उनके माउथ में तो रच बस गया होता है ना। तो आप ये सजेस्ट कर सकते हैं, ये टेस्ट सच में काफ़ी बढ़िया लगता है। और सेकेंड प्रोस लेयर भी मैंने रख दी है, अब सेम प्रोसेस करना है मुझे। अब इसमें भी थोड़े से ड्राई फ्रूट और थोड़ा ना इलायची पाउडर मैं छिड़क दूंगी। तो आप बिल्कुल, कई लोगों को नहीं पसंद होते तो ये सजेस्ट करके देखिए, बहुत अच्छी हमारी भारतीय टेस्ट इस केक में रच बस जाता है और उनको डेफिनेटली पसंद आएगा ही आएगा। ठीक है, तो आप अगली बार सजेस्ट करके देखिए। अब मैंने तीनों लेयर इसमें अच्छे से सेट कर दी है और इसे ना थोड़ी देर ना मैं छोड़ दूँगी क्रम कोट करने के बाद फ्रिज में, ताकि थोड़ा तो ये सेट हो ही जाए। तो अब देखिए मैंने फाइनल फाइनल आइसिंग करना शुरू कर दिया, आधा घंटा सेट करने रख दिया था। और आज मेरे पास दो केक का ऑर्डर था, तो दोनों केक ही ना मैंने एक के बाद एक फटाफट से बना लिए थे। और पहले ना मैंने ब्राउन कलर करके देखा था, आपको साइड में बेस सा दिख रहा होगा, बट ना मैंने पहले ना ब्राउन कलर इसमें लगाया था, तो ब्राउन कलर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, तो वो वाला ना पूरा का पूरा मैंने हटा दिया क्रीम, और फिर से वाइट क्रीम में आ, केक को डेकोरेशन कर दिया। तो कभी-कभी कोई कलर ना पसंद नहीं आता है, अच्छा नहीं लगता है केक, तो बिल्कुल आप निकाल सकते हैं। और येलो न्यूट्रल जेल से मैंने पूरा का पूरा केक कवर कर लिया। और देख रहे हैं ना गोल्डन स्प्रे से मैं थोड़ा सा ना ऐसे शेडेड वाला जो देख रहे हैं वैसे वाला थोड़ा डेकोरेशन दे रही हूँ। ये गोल्डन स्प्रे है।
क्योंकि ना मुझे ना ये केक ना जल्दी जल्दी बनाना था, क्योंकि मुझे भी तो पूजा की तैयारी करनी थी और आज तो जिस दिन त्यौहार हो ना, घर के काफ़ी काफ़ी सारे काम तो वैसे ही बढ़ ही जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने वाइट वाला न्यूट्रल जेल ले लिया और रेड वाला और बस लाइनिंग दे दिया। चार से पाँच लाइनिंग ही दे रही हूँ, मैं पूरा केक नहीं कवर कर रही हूँ। और ये वाला डेकोरेशन या कहना चाहिए पैटर्न जो है ना बढ़िया लगता है, आप पूरे केक को भी कवर कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। अब बस टूथपिक से ना मैं लाइन पहले तो एक साइड करती जा रही हूँ, अब दूसरे साइड से। तो देख रहे हैं ना कितना प्यारा सा पैटर्न बन चुका है। और मुझे आज के केक में थोड़ा ज़्यादा तामझाम नहीं चाहिए था, थोड़ा सा ना मैंने इसमें गोल्डन स्प्रे अच्छे से स्प्रिंकल कर दिया। और देखिए एक मोर पंख ले रही हूँ, इसे ना मैंने क्लीन रैप से पैक कर दिया है, जो नीचे का हिस्सा है ना पूरा का पूरा क्लीन रैप पैक कर दिया है ना। अब इसे मैं केक के अंदर इंसर्ट कर दूँगी। और अगर आपको ये वाला केक का डिज़ाइन पसंद आया तो बिल्कुल लाइक करके जाओ। तो ये वाला केक सिंपल था बट इतना प्यारा लग रहा था ना, देखिए काफ़ी प्यारा लग रहा है। थोड़ा सा ना उसकी डंडी लंबी हो गई थी ना मोरपंख की, तो मैंने फिर से छोटी कर ली, तो अब ये परफेक्ट मुझे लग रहा है। और इसके ऊपर भी अगर छोटी सी मैं मटकी रख देती और वहाँ से माखन गिरता रहता ना तो काफ़ी अच्छा होता। बट ना आ, यहाँ पे एक छोटा सा गांव है ना, तो अगर इमरजेंसी में हम कोई सामान चाहे तो हमें नहीं मिल पाती है। यहाँ बस मंडे का मार्केट होता है तो उस दिन चाहे तो मिल सकता है, बाकी दिन यहाँ चीज़ें बहुत कम अवेलेबल रहती है। और देखिए ये वाला मटकी केक है जो मैंने पिछले बार लास्ट टाइम ट्राई किया था, इन्हीं कस्टमर ने पिछले बार भी मेरे से बनवाया था। और हाँ, अगर आपको ये वाला केक पसंद आया है तो बिल्कुल लाइक करके जाओ और मेरे चैनल पर बने रहो। अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो सब्सक्राइब भी कर दो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। राधे राधे।